ये चार चीज़ें खाना शुरू कर दीजिए, आपको लाइफ में कभी कहीं भी दर्द नहीं होगा। ना गर्दन का दर्द, ना कमर का दर्द, नसों का दर्द, गठिया, बाय, आर्थराइटिस, जोड़ों का दर्द, सर्वाइकल का दर्द, पता नहीं एक शरीर में कितने सारे दर्द पैदा हो जाते हैं। दोस्तों, ये सारे दर्द कहीं ना कहीं पेट से होके जाते हैं। जब हमारा पेट स्वस्थ रहेगा, हमारी आंतें अच्छी तरीके से काम करेंगी, हमारी किडनी अपना काम प्रॉपर करेगी, तो हमें ये बीमारियाँ 98% कभी होंगी ही नहीं। अगर हम इन चार चीज़ों को रेगुलर खाते हैं दो से ढाई महीने, आपकी सारी बीमारियाँ 99.9% ख़त्म हो जाएंगी। वेरिकोज वेंस की समस्या, डायबिटीज़ की समस्या, अगर आपको बीपी की समस्या है, कोलेस्ट्रॉल की समस्या है, आपका जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो बॉडी में अच्छी तरीके से नहीं होता है, आपका जो ब्लड का सर्कुलेशन है, जो आपकी आंत, किडनी, लीवर अच्छी तरीके से काम नहीं करते हैं, वहाँ तक ब्लड का सर्कुलेशन नहीं पहुँचता है, आपकी नसें ब्लॉक हो गई हैं, आपकी जो आंतें हैं वो भी बहुत हद तक डैमेज हो चुकी हैं, आपकी जो पूरी बॉडी है वो अपना पूरा सिस्टम अच्छी तरीके से कवर नहीं कर रही है, तो यह वीडियो आपके लिए है। ये चार चीज़ें खाना शुरू कर दीजिए, डिप्रेशन आपके पास तक नहीं आएगा, आपका जो ब्लड है उसका सर्कुलेशन अच्छी तरीके से होगा, आपको डिप्रेशन नहीं होगा, आपको नींद समय पे आएगी। तो ये चीज़ें हमारे किचन में अवेलेबल हैं, कुछ चीज़ें आपको बाहर से लानी पड़ेंगी जो बहुत आसानी से मिल जाएंगी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है। अगर आपको बहुत लंबे समय से पेट में कोई ऐसी समस्या है जैसे अल्सर की बीमारी है, या फिर आपको नींद नहीं आती है, बेचैनी रहती है, या हमारी नस नस में दर्द होता है, हमें हार्ट की ब्लॉकेज हो रही है, हमारे पैरों में बहुत ज़्यादा झुनझुनी या फिर नसें कमज़ोर हैं, तो दोस्तों जो ये चार homeremedy हैं बहुत ताकतवर हैं। इनमें आप कम से कम 99.9% बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। इन चीज़ों के साथ में आपको थोड़ा सा योगा करना है, थोड़ी सी आपको सुबह सुबह कपालभाति, अनुलोम विलोम ये ज़रूर अपने उसमें शामिल करना है। इससे हड्डियां मजबूत होती हैं, नसें जो ब्लॉक हो गई थी वो खुलती हैं, इससे आपकी बॉडी को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। जहाँ भी दर्द होता है वहाँ पे हल्का सी सिकाई कर लें, उससे भी बहुत ज़्यादा हमारी बॉडी को रिलैक्स फील होता है। मालिश से भी हमारी बॉडी को बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है। तो आप नारियल पानी एक डेली पीजिएगा। अब मैं आपको वो चार चीज़ें बताती हूँ जिससे आपको कम से कम 99.9% बीमारियाँ ख़त्म हो जाएंगी। तो दोस्तों एक ऐसा गोंद है जिसमें कैल्शियम, आयरन और बीमारी को दूर भगाने की इतनी पावर है। ये आपको अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट पे आसानी से मिल जाएगा। बहुत ताकतवर गोंद है।
आपको ये गोंद लेना है और इसको कूट के मिक्सी में इसका पाउडर बनाना है। दोस्तों, इस गोंद का नाम है गोंद मोरिंगा। इससे आपकी जो याददाश्त शक्ति है वो बहुत तेज़ी से बढ़ती है, बालों की ग्रोथ तेज़ी से होती है। इसके इतने सारे फ़ायदे हैं कि आप खुद भी चौंक जाएंगे और मैं बता नहीं पाऊँगी। स्किन के लिए, बालों के लिए, हाइट के लिए, पेट के लिए और डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा काम करता है हमारी बॉडी में गोंद मोरिंगा। तो इसको पीस लिया है और पाउडर बना लिया है। ये हमारी वेट को लॉस करने में हमारी हेल्प करता है और हमारे जो इम्यूनिटी सिस्टम है उसको बूस्ट करता है। ये दूसरा है, ये भी गोंद है दोस्तों, ये भी हमें अमेज़ोन पे आसानी से मिल जाता है। पर बात आती है इसकी पहचान करने की, तो ये बिल्कुल खुदरे रंग का होता है, ये चिकना नहीं होता और इसका टेस्ट कड़वा होता है। इसको भी लेके कूट के इनाम दस्ता में इसका भी आपको फाइन पाउडर बना लेना है। अब बात आती है तीसरी चीज़ की, तो ये है पाउडर। दोस्तों, ये पाउडर है जो हम किचन में हर सब्जी में यूज़ करते हैं। ये है धनिए का पाउडर। आपको साबुत धनिया लाना है, कूट के उसको मिक्सी में पीस लेना है बिल्कुल फाइन। इन चीज़ों को पीसने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सुबह सुबह ले सकते हैं या फिर रात को सोने से एक घंटा पहले लेना है। आपको गुनगुना पानी लेना है ग्लास में, उसमें डालना है आपको क्वांटिटी ध्यान से देख लें, एक चम्मच धनिया पाउडर डालना है। दोस्तों जो क्वांटिटी है गोंद की आपको ढंग से देखनी है, ज़्यादा या कम नहीं लेना है। आपको ये गोंद सिहा है, जो काला वाला गोंद है दोस्तों उसका नाम है गोंद सिहा। एक ग्राम डेली लेना है सिर्फ एक टाइम। जो दूसरा गोंद था वो था गोंद मोरिंगा, ये भी आपको सिर्फ एक ग्राम डेली लेना है, इससे ज़्यादा क्वांटिटी आपको नहीं लेनी है, इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि दोस्तों ये ज़्यादा चीज़ें भी नुकसान करती हैं, दवाई दवाई की तरह ली जाती है। अब ये है दोस्तों जैतून का नमक, ये भी आसानी से पंसारी की दुकान पे, अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। ये टेस्ट में फीका, कलर में वाइट होता है। ये भी बिल्कुल आपको एक ग्राम डेली लेना है, इससे ज़्यादा इसको नहीं लेना है। पेट में अगर बहुत गैस बनती है, पेट में कब्ज़ की समस्या है, किडनी काम नहीं कर रही है, लीवर फेल हो चुका है, आप इसको कंटिन्यू लीजिएगा दो से ढाई महीने, आपको रिजल्ट 99.9% मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा खाइए, हेल्दी रहिए, अपना और अपने परिवार का पूरा ध्यान रखिए। Bye bye.